हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail मंजिल तक सफर में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी बहुत ही शानदार तरीके से मेरे दोस्त चल रही होगी। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ज़बरदस्त दोस्तों वैकेंसी आपकी एसएससी की तरफ से निकल कर आ रही है, जो है मेरे दोस्त किसकी, आपकी सीपीओ की। तो सीपीओ की वैकेंसी में आपका होता क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको यही बता देता हूँ। तो सीपीओ में दोस्तों आपकी जितनी भी एसआई की पोस्ट होती हैं, ठीक है, चाहे वो आपकी सीआरपीएफ में हो या आपकी सीआईएसएफ में हो या आपकी DELHI POLICE में हो या आपकी आईटीबीपी में या फिर आपकी एसएसबी में, मतलब जितने भी विभागों में आपकी जो है एसआई की पोस्ट होती हैं वो सभी दोस्तों आपकी किसके जरिए से होती हैं, सीपीओ के जरिए से आपकी भरी जाती हैं। तो इसके बारे में संपूर्ण दोस्तों जानकारी मैं आप, आज आपको दूंगा और एक एक स्लाइड बहुत शानदार तरीके से मैंने बनाई है, जैसे सिलेक्शन प्रोसेस में क्या-क्या होगा, फिजिकल टेस्ट में क्या होगा, टीयर टू में आपका क्या पूछा जाएगा, बोनस मार्क कौन से हैं, तो सभी कुछ दोस्तों बहुत शानदार तरीके से हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि इसमें टोटल पोस्ट कितनी है। तो अठारह सौ छिहत्तर पदों पर दोस्तों ये आपकी भर्ती आई है, जो बहुत ही शानदार दोस्तों आपकी जो है वैकेंसी है। तो अठारह सौ छिहत्तर पदों पर ये आपकी वैकेंसी है और इसमें दोस्तों ये आपकी क्या है, टेंटेटिव है, ठीक है। इसमें दोस्तों पोस्ट आपकी बढ़ सकती है लेकिन घटेंगी नहीं। अठारह सौ से दो हज़ार या बाईस सौ कुछ भी हो सकती है, लेकिन इससे कम आपको देखने को नहीं मिलेंगी। अठारह सौ छिहत्तर से कम आपको पोस्ट देखने को नहीं मिलेंगी। अगर हम लोग बात करते हैं कि फॉर्म कब से इसका भरा जा रहा है, तो फॉर्म की डेट दोस्तों आज से ये फॉर्म भरा जा रहा है बाईस जुलाई से, और जो आपका भरा जाएगा लगभग दोस्तों आपका पंद्रह अगस्त तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम आपका कब होगा, तो अक्टूबर दो हज़ार तेईस में साथ ही इसका एग्जाम होना है, जो आपका तीन से लेकर छह अक्टूबर के बीच में आपका ये एग्जाम करवा लिया जाएगा। तो एसएससी इस समय बिल्कुल टाइम पर चल रही है, जो भी डेट आपको दी जा रही है उसके अनुसार ही आपके एग्जाम सभी एसएससी करवा रही है। तो आप यही मानकर चलेंगे कि तीन से छह तक के बीच में ही दोस्तों ये आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, जो साथ ही कौन सा होगा आपका टीयर वन, ठीक है। इसके क्या सिलेक्शन प्रोसेस है सब कुछ दोस्तों बिल्कुल आसान भाषा में आपको बताऊंगा, बिल्कुल निचोड़ लेकर आया हूं दोस्तों आपका नोटिफिकेशन का, ठीक है। अगर फीस की बात मैं करता हूं तो सौ रुपए दोस्तों आपकी जनरल ओबीसी से लिए जाते हैं। अगर कोई एससी एसटी कैंडिडेट है या कोई फीमेल कैंडिडेट है तो उसको दोस्तों एक भी रुपया नहीं देना है, जीरो रुपये उसकी फीस लगेगी, ठीक है। एलिजिबिलिटी की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं कि इसमें आपको क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो साथ ही आप ग्रेजुएशन पास होने चाहिए, आपने बीएससी किया हो, बीएस बीए किया हो, चाहे बीटेक किया हो, कुछ भी आपने किया हो, ग्रेजुएशन आप क्वालिफाई होने चाहिए। और ग्रेजुएशन का जो आपका रिजल्ट है वो पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस से पहले दोस्तों आ जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस से पहले, क्यों? क्योंकि ये इसकी लास्ट डेट है। आप कोई भी वैकेंसी को दोस्तों अप्लाई करेंगे तो उसकी लास्ट डेट से पहले आपके पास उसकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जो भी उसमें एलिजिबिलिटी मांगी गई है। तो ग्रेजुएशन का जो आपका रिजल्ट है वो पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस से पहले दोस्तों आपका आ जाना चाहिए, मार्कशीट आपकी आ जानी चाहिए, ठीक है, ये बात समझ गए। अगर एज की बात करते हैं कि एज आपकी कब से काउंट होगी, तो एक अगस्त 2023 से मेरे दोस्त आपकी एज इसमें काउंट होने वाली है, ठीक है, एक अगस्त 2023 से। अगर हम लोग देखते हैं कि क्या एज इसमें क्राइटेरिया है, तो 20 से 25 साल के जनरल कैंडिडेट जो भी हैं आपके मेल फीमेल वो इसमें अप्लाई करेंगे 20 से 25 के, और ओबीसी कैंडिडेट हैं वो उन्हें तीन साल की छूट मिलेगी, तो 20 से 28 हो जाएगा आपका। और एससी एसटी कैंडिडेट जो है उन्हें पाँच साल की छूट मिलेगी, तो कितना हो जाएगा भाई, 20 से 30 साल आपकी उनकी लिमिट हो जाएगी एससी एसटी कैंडिडेट की। तो इतनी बात सभी को क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखते हैं हम लोग सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है आपका, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका सिलेक्शन प्रोसेस की आखिरकार सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले इसमें टीयर वन होगा, ठीक है। उसके बाद आपका क्या होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट या फिर फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका क्या होगा, टीयर टू होगा, उसके बाद आपका होगा मेडिकल और फिर आपकी होगी ज्वाइनिंग। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं टीयर वन की। तो टीयर वन दोस्तों मैंने यहाँ पर लिख लिया है, तो हम लोग किसकी बात करेंगे, अब टीयर वन की हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो टीयर वन में दोस्तों आपका क्या होगा सिलेबस, आपसे मैथ पूछी जाएगी जिसके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपसे रीजनिंग पूछी जाएगी उसके भी पचास क्वेश्चन, इंग्लिश पूछी जाएगी इसके भी पचास क्वेश्चन, और आपकी जीके जीएस पूछी जाएगी ये भी आपकी पचास नंबर की ही पूछी जाएगी। ये दोस्तों आपका दो सौ नंबर का क्या होगा, पेपर होगा, और दो सौ ही क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। ईच सेक्शन में कितने हैं भाई, पचास क्वेश्चन है, तो पचास इंटू हम लोग चार करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, दो सौ क्वेश्चन आ जाएंगे, और ईच क्वेश्चन वन मार्क है तो दो सौ ही मार्क आपका इसमें हो जाएगा। टाइम की अगर मैं बात करता हूं तो दो घंटे का समय आपको इसके लिए दिया जाएगा। और इसमें निगेटिव मार्किंग दोस्तों पहले वन बाई फोर्थ की होती थी, लेकिन अब कितनी कर दी है, वन बाई थर्ड की निगेटिव मार्किंग करती है दोस्तों, जो है आपकी तगड़ी। मतलब इसमें दोस्तों ज्यादा आपको क्या नहीं लगाना है भैया, ज्यादा आपको तुक्काबाजी इसमें अब नहीं करनी है, ठीक है, तुक्के से बचना है। अच्छा, DELHI POLICE में दोस्तों जो लेना चाहते हैं, जैसे DELHI POLICE में जो एसआई बनना चाहते हैं, ठीक है, DELHI POLICE में जो भी बच्चे एसआई बनना चाहते हैं, तो सबसे ज्यादा इसकी ही दोस्तों कट ऑफ जाती है DELHI POLICE की। तो कंपटीशन दोस्तों सबसे ज्यादा जो देखने को मिलता है वो DELHI POLICE sub inspector को देखने को मिलता है, ठीक है। सबसे ज्यादा हाई कट ऑफ इसकी ही जाती है। बाकी बच्चा जो भी इंग्लिश वगैरह ठीक से कर लेता है, ठीक है, जो भी इंग्लिश वगैरह ठीक से कर लेता है, अगर वो DELHI POLICE में नहीं आ पाता है तो सीआरपीएफ या फिर सीआईएसएफ, आईटीबीपी में दोस्तों सैलरी बहुत अच्छी होती है, एसएसबी, ये सब पोस्ट उसे आसानी से मिल जाती है जो DELHI POLICE एसआई में नहीं आ पाता है। तो DELHI POLICE एसआई की दोस्तों कट ऑफ तगड़ी जाती है, ये बात आप मानकर चलेंगे, ठीक है। और DELHI POLICE के लिए जो बच्चा भी दोस्तों डालेगा फॉर्म, उसके पास दोस्तों एलएमबी या फिर डीएल होना चाहिए। जो डीएल है ना वो एलएमबी मतलब आपका लोकल वाला जो डीएल होता है, जैसे हैवी व्हीकल वाला नहीं होता है, ठीक है, जो हमारा लोकल वाला होता है वो आपका चाहिए एलएमबी डीएल अनिवार्य होगा। और दोस्तों ये हो सकता है आपका फिजिकल में ही चेक कर लिया जाए, ठीक है, फिजिकल में जब आप जाएंगे तभी दोस्तों ये डीएल वगैरह आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो डीएल आपका जो है बना हुआ होना चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले। क्लियर है मेरी बात? अगर डीएल आपके पास नहीं है तो DELHI POLICE के लिए आप पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, मतलब DELHI POLICE में आप फाइट नहीं कर सकते। फिर सीआईएसएफ या आईटीबीपी या एसएसबी या फिर आप सी सीआरपीएफ, ठीक है, या फिर बीएसएफ, इसके लिए दोस्तों आप जा सकते हैं, लेकिन DELHI POLICE के लिए बगैर डीएल के आप नहीं जा सकते। क्लियर है मेरी एक एक बात सभी को? अब लोग हम बात करते हैं सेकंड स्टेप पर आते हैं, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट या फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, ठीक है, ये हमारा क्या है, सेकंड स्टेप है। तो इसमें मैं आपको बता दूं जो भी मेल कैंडिडेट हैं उनकी हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट की अगर मैं बात करता हूं तो 80 से 85 सेंटीमीटर चेस्ट उनका होना चाहिए, ठीक है। जो भी कैंडिडेट हमारे हिल एरिया से आते हैं, जैसे गढ़वाल है, कुमायूं है, हिमाचल प्रदेश है, गोरखा है, डोगरा है, ठीक है, मथुरा, कश्मीर वैली, मतलब जितने भी हिल एरिया से जो आते हैं हमारे, उनके लिए जो हाइट है 165 सेंटीमीटर और उनका चेस्ट 80 से 85, मतलब चेस्ट आपका सेम ही रहेगा। और हाइट में दोस्तों 5 सेंटीमीटर की छूट मिल जाती है जो भी हमारे हिल एरिया से स्टूडेंट आते हैं। क्लियर है मेरी बात? और जितने भी दोस्तों एसटी वाले कैटेगरी के हैं, जितने भी एसटी कैटेगरी के मेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, जितने भी ये मेल कैंडिडेट की अभी बात चल रही है, जितने भी मेल कैंडिडेट के एसटी से बिलोंग करते हैं वो सभी 162.5 पर दोस्तों क्या है उनकी हाइट लगेगी। और हाइट लगने के बाद दोस्तों 77 से 82 उनको चेस्ट में भी छूट मिल जाती है। जितने भी हमारे फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और जो भी हिल एरिया से फीमेल कैंडिडेट आती हैं उनकी 155 सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है। और जो फीमेल कैंडिडेट हैं एसटी कैटेगरी से उनके लिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है। क्लियर है मेरी बात? सब कुछ कंप्लीट समझ में आ गया दोस्तों। इसमें वेट का भी क्या होता है भैया, भाव होता है। जैसे किसी की हाइट कितनी है, 6 फीट है, तो 6 फीट के हिसाब से अगर उसका 80 केजी वजन है तो मेरे भाई चलेगा। लेकिन किसी की हाइट है 5 फुट 8 इंच और उसका वजन हो गया भैया 85 से ऊपर 90 के बीच में, तो वहां पर कट जाता है। तो इसका दोस्तों पूरा एक चार्ट है, वो चार्ट दोस्तों मैं आपको कहाँ भेज दूंगा, टेलीग्राम पर भेज दूंगा। और टेलीग्राम का दोस्तों लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाकर आप टेलीग्राम को दोस्तों ज्वाइन कर लीजिए। उसका पूरा चार्ट आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने फीट पर कितना वजन आपका चलेगा, ठीक है। ये आपका एसएससी जीडी में भी दोस्तों आपको देखने को मिलता है। क्लियर है? चलिए फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट पीईटी की अगर हम लोग बात करते हैं मेरे साथी मेरे दोस्त, तो आप सभी को बता दूं कि 100 मीटर मेल की बात कर रहे हैं, 100 मीटर रेस मारनी होगी आपको 16 सेकंड में।
और उसके बाद 1.6 किलोमीटर रेस मारनी होगी साढ़े छः मिनट में, मतलब 1600 मीटर रेस आपको मारनी होगी साढ़े छः मिनट में, ठीक है। लॉन्ग जंप आपको मारनी होगी 3.65 मीटर, इसके लिए आपको तीन चांस मिलेंगे। मान लीजिए आप पहले चांस में आप फेल हो गए, दूसरे चांस में भी आप फेल हो गए, लेकिन तीसरे चांस में आपको मारनी ही पड़ेगी, अन्यथा आपकी घर को वापसी हो जाएगी, ठीक है। ये 3.65 लगभग आपकी बनेगी 13 फीट जाकर, ठीक है। और हाई जंप की बात करते हैं तो 1.2 मीटर तीन चांस इसके लिए भी बनेंगे, और ये भी लगभग आपकी साढ़े तीन फीट के लगभग आसपास हाई जंप आपकी बनेगी। शॉर्ट पुट की अगर हम लोग बात करते हैं तो 16 एल बी एस साढ़े चार मीटर इन तीन चांस, और ये दोस्तों गोला लगभग आपका होता है सात के जी का, ये सात के जी का गोला होता है जो हाथ से फेंका जाता है, ठीक है। ये हो गई आपकी मेल कैंडिडेट की बात। अब फीमेल कैंडिडेट का क्या है, ये गोला फिकाई वगैरह फीमेल कैंडिडेट के में नहीं होगी, ठीक है। 100 मीटर रनिंग मारनी होगी फीमेल को 18 सेकंड में, 800 मीटर रनिंग मारनी होगी 4 मिनट में। लॉन्ग जंप 2.7 मीटर इसके लिए तीन चांस, और हाई जंप 0.9 मीटर इसके लिए भी तीन चांस। जो भी बच्चा ये क्वालिफाई करता है, ठीक है, जो भी बच्चा ये क्वालिफाई करता है आपका फिजिकल, ठीक है, इसके कोई भी दोस्तों मार्क्स नहीं है, ठीक है। अगर आप पूछते हो कि सर इसके मार्क्स वगैरह, तो मार्क्स नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई नेचर का ये आपका एक जो है फिजिकल टेस्ट होगा। जो भी बच्चा इसको क्वालिफाई करेगा वो कहाँ पहुंचेगा भैया, वो पहुंचेगा टीयर टू के लिए, ठीक है, टीयर टू के लिए पहुंचेगा। तो चलिए हम भी टीयर टू पर पहुंचते हैं। तो ये टीयर टू का आपका शेड्यूल मैंने पहले ही बनाकर रखा है, ठीक है। तो टीयर टू में हमें क्या देखने को मिलेगा, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी इंग्लिश पूछी जाएगी। जैसे टीयर वन में आपके चार सब्जेक्ट, आपके रीजनिंग, मैथ, जीके, जीएस और इंग्लिश, लेकिन टीयर टू में सिर्फ और सिर्फ आपकी इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रीहेंशन। 200 क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आपको पूछे जाएंगे इंग्लिश के, और 200 ही दोस्तों ये मार्क का आपका टीयर टू का भी एग्जाम होगा, जिसके लिए आपको दो घंटे का समय भी दिया जाएगा। अब बात करते हैं 200 नंबर का हमारा क्या हुआ टीयर वन, ठीक है, टीयर वन हमारा कितने नंबर का हुआ 200 का, ठीक है, और टीयर टू भी हमारा कितने का हो गया 200 का, मतलब कितने हो गए हमारे 400 नंबर का या 400 मार्क का दोस्तों ये पूरा पेपर हो गया। अब जो हमारी मेरिट लगेगी वो 400 में से ही मेरे दोस्त लगेगी, ठीक है, 400 में से ही हमारी मेरिट लगेगी। अब इसमें नोट कर कर मैंने एक बात लिखी है कि इंग्लिश 400 में से 250 नंबर की दोस्तों केवल और केवल आपकी इंग्लिश पूछी जाएगी। मतलब जो बच्चा इंग्लिश में अच्छा है उसके लिए दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन लेना बहुत दोस्तों क्या है, अच्छा है, बहुत आसान है। जो बच्चा इंग्लिश में अच्छा है वो सिलेक्शन यहाँ पर आसानी से ले जाएगा।
तो इंग्लिश में जो बहुत बुरा है, जिसे लगता है कि मैं इंग्लिश सीख ही नहीं पाऊंगा, तो वो बच्चे इस फॉर्म को ना भरें भैया। अगर आपको लगता है कि आप इंग्लिश पढ़कर सीख सकते हैं, कर सकते हैं, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई जरूर करें और आपको सीखना भी चाहिए। आप अगर इंग्लिश नहीं सीखते हैं तो आपको पता है ना कि एसएससी में कितने एग्जाम होते हैं और सभी में आपकी इंग्लिश रहती ही रहती है। तो आप इतने ढेर सारे एग्जाम से क्या रह जाते हैं, वंचित रह जाते हैं मेरे भाई। तो इंग्लिश को सीखिए और इन सभी एग्जाम को दीजिए, चाहे M T S, C H S L, C G L, C P O, ठीक है, जितने भी आपके एग्जाम होते हैं, फेज टू, कुछ भी, जितने भी आपके एग्जाम होते हैं एसएससी के, सभी में आप बैठ पाएंगे अगर आपकी इंग्लिश बहुत शानदार होगी तब, ठीक है। तो इंग्लिश आप बहुत अच्छे से पढ़िएगा। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज है जो मैंने यहाँ पर लिखी है। जो भी एससी, एसटी या ओबीसी कैंडिडेट हैं, ठीक है, जो एज में छूट की दोस्तों बात करेंगे और उसका सर्टिफिकेट जो लगाएंगे, ठीक है, जो भी कैटेगरी से आप आते हैं, चाहे एससी कैटेगरी से आए, चाहे एसटी कैटेगरी से आए या ओबीसी कैटेगरी से आए, आपकी जो भी कैटेगरी है और उसका जो सर्टिफिकेट आप लगाएंगे वो आपका 15/8/2023 से पहले का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। इससे बाद का सर्टिफिकेट है मेरे भाई तो क्या है, दिक्कत का सबब है, ठीक है। तो आपका जो भी सर्टिफिकेट है वो 15/8/2023 से पहले का सर्टिफिकेट मेरे दोस्त होना चाहिए, ठीक है। इतनी बात समझ गए। चलिए अब आगे समझाता हूं आपको बोनस मार्क की आखिर क्या कहानी है। यहां पर आप पहले पढ़ लीजिए, national cadet NCC certificate holder 15/8/2023 will be given bonus mark paper 1 and paper 2 which will be added to the normalized score of such candidate as paper following schemes। मतलब क्या है, टाइप सी के जो सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट हैं पेपर 1 में भी और पेपर 2 में भी उन्हें 10 नंबर भैया मिलेंगे। एनसीसी सर्टिफिकेट बी वाले जो है उन्हें 6 नंबर मिलेंगे। एनसीसी सर्टिफिकेट ए वाले हैं उन्हें 4 नंबर मिलेंगे। मान लीजिए हमने सर्टिफिकेट सी वाला कोई बंदा है तो इसे पेपर 1 में भी और पेपर 2 में भी कितने नंबर मिलेंगे, 10-10 नंबर मिलेंगे। शानदार भैया, ये 20 नंबर तो वैसे ही नॉर्मल बच्चे से आगे चला गया। तो आप समझ सकते हैं कि आपके सीपीओ में एनसीसी की कितनी ज्यादा दोस्तों क्या है जरूरत है, कितनी ज्यादा वेटेज है। आप किसी भी नॉर्मल बच्चे से ओवरऑल 400 नंबर में से मेरे भाई दो बीस नंबर तो आप वैसे ही एनसीसी वाला बच्चा आगे चला गया नॉर्मल बच्चे से। तो ये एनसीसी कितना ज्यादा फायदा करता है आपका कहां पर, आपके सीपीओ एग्जाम, ठीक है। ये जो डिटेल थी यही मैंने यहाँ पर लिखी है ताकि आपको ऐसा ना लगे कि कुछ भी चीज मैंने अपने पास से लिखी है। सब चीज जो नोटिफिकेशन में है वही सब कुछ मैंने आपको बताया है, एकदम शानदार तरीके से हर एक चीज को मैंने समझाया है।
तो दोस्तों इतनी ही सब कुछ चीजें हैं जो आपको याद रखनी है सीपीओ के लिए। अगर आप लोग पूछेंगे सर कहाँ से तैयारी करनी है, बेस्ट बुक कौन सी रहेगी, सर कहाँ से कोचिंग करें, तो उस सब की भी दोस्तों बात मैं कर लूंगा अगर दोस्तों आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा आता है निकलकर तब, ठीक है। तो दिल्ली पुलिस में जो भी एसआई में जाना चाहते हैं भैया, उनके लिए डीएल बहुत अनिवार्य है, बार-बार कहूंगा, डीएल के बगैर आप दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर पर नहीं लग सकते। बाकी सीआईएसएफ है, सीआरपीएफ है, आईटीबीपी है, एसएसबी है, इनमें आप लग सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतनी सब बातें थी जो मैं क्लियर कर चुका हूं मेरे हिसाब से। तो आप लोगों को अगर साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो आप इस फैमिली का हिस्सा जरूर बने और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सभी लोगों में क्या कर देंगे भाई, शेयर जरूर कर देंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।